नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV Uttar Pradesh और मैं हूं युधिष्ठिर उपाध्याय। पिछले 11 महीने से ज्यादा वक्त से Delhi की अलग अलग सीमा पर कुछ कथित किसान नए कृषि कानूनों को रद्द कराने की जिद पर डेरा डाले हुए हैं। इनकी इन हरकतों की वजह से आम लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन आंदोलनजीवियों को किसी की परेशानी से कोई भी मतलब नहीं है। इन्हें तो सिर्फ और सिर्फ किसानों की आड़ में अपना मकसद पूरा करना है, जिसके लिए वो डटे हुए हैं। हालांकि इनके मंसूबे हर बार नाकाम भी हो रहे हैं। इनके इस लंबे ड्रामे को सरकार ने बहुत सहन भी किया, लेकिन अब इन सब पर पुलिस प्रशासन का डंडा चलना शुरू हो गया है और इनके ठिकानों को खाली कराने का अभियान तेज हो गया है, जिससे कि रास्ता साफ हो सके और लोगों की परेशानी दूर हो सके। दरअसल जहां गुरुवार की रात Tikri Border से बैरिकेडिंग हटाने की प्रक्रिया शुरू की गई, तो वहीं आज Ghazipur border से पुलिस की बैरिकेडिंग हटाना शुरू हो गया। Ghazipur border पर Delhi की तरफ से जाने वाले रास्ते पर पुलिस की बैरिकेडिंग के साथ साथ पत्थरों के बोल्डर्स लगाए गए थे, जिन्हें अब Delhi Police ने हटा दिया है। Delhi जाने वाले लोगों को यहां खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। गाजियाबाद से Delhi के रास्ते में फ्लाईओवर के ऊपर और फ्लाईओवर के नीचे चारों तरफ बैरिकेडिंग की गई थी, जिसे अब पुलिस ने हटाना शुरू कर दिया है, जिससे आम जनता को काफी राहत मिलेगी। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद Delhi-Meerut Expressway पर kisan andolan के चलते 11 महीने से बंद Delhi से मेरठ वाली लाइन और एन एच नाइन की लाइन को Delhi Police ने खोल दिया है। शुक्रवार सुबह करीब नौ बजकर तीस मिनट पर Delhi Police के अधिकारी मौके पर पहुंचे और उसके बाद क्रेन की मदद से सीमेंटेड बैरियर और पत्थरों को हटाने का काम शुरू किया गया। Delhi मेरठ वाली लाइन से पुलिसकर्मियों के लिए बनाई गई टीन शेड को भी हटाया गया। तो पुलिस की ओर से रास्ते खोले जाने के बाद किसान नेता Rakesh Tikait का बयान सामने आया है। टिकैत ने बैरिकेडिंग हटाने को सही बताया और कहा है कि वो किसान संसद में जाकर फसल बेचेंगे। बता दें कि पिछले साल 27 नवंबर को kisan andolan शुरू होने के बाद 1 दिसंबर से किसानों ने Delhi-Meerut Expressway पे मंच लगाकर आंदोलन तेज कर दिया था। इसके बाद Delhi Police ने लोहे की बैरिकेडिंग लगाकर रास्ता बंद कर दिया था। 26 जनवरी को लाल किले की घटना होने के बाद Delhi Police की तरफ से 30 जनवरी को Delhi Meerut expressway UP gate से गाजीपुर सर्विस लेन होते हुए Delhi जाने वाली लाइन पर सीमेंटेड बैरियर लगाकर रास्ते को पूरा बंद कर दिया था। मगर अब बैरिकेड हटाने के बाद गाजियाबाद से Delhi आने वाला रास्ता खुल गया है, जिससे लोगों के चेहरे पर मुस्कान लाने का काम किया। देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।